नमस्कार, यदि आप एक AEPS संचालक हैं, आधार से निकासी का काम करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। जी हां, यदि आप किसी भी कंपनी का आईडी चलाते हैं तो एक लाख के निकासी पर कितना कमीशन मिल सकता है आपको, कितना कमीशन हो सकता है, आज के इस वीडियो में जानेंगे। यदि आप आधार से निकासी का काम करते हैं, बैंकिंग सर्विस ग्राहकों को देते हैं, मैं जो काम करता हूं easy cash point company के लिए काम करता हूं, जहां पर बेहतरीन कमीशन मिलते हैं जो कि साढ़े तीन सौ प्लस आप इनकम कर सकते हैं। यानी कि एक लाख का लगभग ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको लगभग साढ़े तीन सौ प्लस कमीशन आ जाएगा। लेकिन आपको बता दें, एक अनुमानित हम आपको बता रहे हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकता है कमीशन, क्योंकि एक लाख की ट्रांजेक्शन पे साढ़े तीन सौ रुपया लगभग कमीशन आपको कंपनी की तरफ से मिल जाएगा। बाकी सर्विस चार्जेस कस्टमर से जो भी आप लेते हैं डी एम टी वगैरह पे, वो अलग चीज़ है, वन परसेंट लोग लेता है, हज़ार में दस रुपये। लेकिन कुछ कंपनी के आईडी में एक लाख के ट्रांजेक्शन पे आपको एक सौ रुपया से लेके एक सौ बीस रुपया तक ही होता है इनकम। इसके पीछे कारण ये होता है कि आप एक लाख का ट्रांजेक्शन करेंगे तो एक सौ बीस रुपया तक ही मिलेगा। कारण ये होता है कि तीन हज़ार से ऊपर के ट्रांजेक्शन पे पाँच या छः रुपया कुछ कंपनी देता है। पाँच या छः रुपये, तीन हज़ार से ऊपर के जो भी ट्रांजेक्शन करते हैं पाँच या छः रुपये आपको कमीशन मिलते हैं कुछ कंपनियों में। ज़्यादातर कंपनी पाँच या छः रुपया ही देता है तीन हज़ार से ऊपर के विड्रॉल पे। लेकिन खास बात है कि एक लाख का जब ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको एक सौ बीस रुपया या एक सौ रुपया कमाते हैं, लेकिन इजी कैश पॉइंट आपको देता है तीन हज़ार से दस रुपया कमीशन। यानी कि तीन हज़ार से ऊपर जो भी ट्रांजेक्शन होगा या तीन हज़ार भी होगा तो दस रुपये कमीशन आपको मिलना ही मिलना है। कुछ कंपनी पाँच या छः रुपया ही देते हैं, जिसकी वजह से पर ट्रांजेक्शन चार रुपया कम हो जाता है। स्वाभाविक बात है कमीशन आपको कम मिलेगा। तो एक लाख के ट्रांजेक्शन पे एक अनुमानित जो इनकम हो सकता है वो हो सकता है आपको जो है साढ़े तीन सौ रुपया। लेकिन चार से पाँच रुपया अगर पर ट्रांजेक्शन कम मिलेगा तो स्वाभाविक बात है आपको कमीशन कम मिलेगा। साढ़े तीन सौ के जगह आप एक सौ डेढ़ सौ रुपया ही कमा के रह जाएंगे। यदि आप easy cash point I D के लिए इंटरेस्टेड हैं तो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं, AEPS आईडी ले सकते हैं हमसे। दिए गए नंबर पर आप कॉल करिए और आईडी ले लीजिए। धन्यवाद।